नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों अब हो जाएए तयार क्योंकि आप सभी के जीवनकाल में तूफान से भी बड़ा संकट आने वाला है जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को बता दे कि यह संकट जो आपको देने वाला है यह कोई गैर नहीं है यह आपकी अपना ही है, जो आपकी पीठ पीछे बहुत ही बड़ा हमला करेगा जी हाँ दोस्तों, आप यह बात जानते हैं, कि जो इनसान आप से सामने से नहीं हरा पाते हैं वह पीट पीछे बुरे रास्ते अपनाते हैं और दोस्तों, वह कोई गैर नहीं वह आपके अपने ही होते हैं और उन्हें में से कोई एक है जो आज के इस वीडियो में उनका नकाब हटाने वाला है जी हाँ दोस्तों इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा आज शाम के 400 सत्यसावित के उपरांत आप सभी के जीवनकाल में बहुत ही बड़ी खुश खबरी भी आने वाली है जिसे आप सभी का पूरा घर और परिवार खुशी से जूलने वाली परंतु से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा और इन्हें सब के लिए हम आज के इस वीडियो को बहुत ही ग्रह गोचर की छानबीन करने के बाद बने हैं तो ध्यान से देखिएगा वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी के सभी सच्चे भक्त वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर ही कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माता दी जरूर लिखिएगा माता रानी के आशिर्वात से आपके सारे दुख दर्द, कश्ट संकट सब कुछ माच्छान में ही दूर कर देंगे मा की शक्ती ही इतना है जी हाँ दोस्तों तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर करें चलिए बात करते हैं जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह महिला आपकी पीठ पीछे हमेशा बुरा संयंत्र रचते रहती है तो आप अब इस औरत के वश में आ चुके हैं आप यहाँ पर यह समझ ले कि वश में आना क्या होता है इसका मतलब यह नहीं में ही भटकते रहेंगे और यहीं से आपकी बरबादी की शुरुआत हो जाएगी सब मामले में सबसे बुरी बात यह होगी कि आपको कभी इस बात का एहसास तक नहीं होगा कि आपके उपर किसी ने किसी प्रकार की तांत्रिक कृए कर दी है या आप उपर किसी प्रकार का कोई बंधन किया गया है आप तो हमेशा यही समझते रहेंगे कि आपके जीवन में जो भी परिशानिया आ रही है जो भी कश्ट आ रहे हैं वह भगवान की देन है ये आपकी किस्मत खराब है या फिर भाग गये अभी आपके साथ नहीं है और ऐसा करते करते आपका पूरा जीवन गुजर जाएगा दोस्तों लेकिन आप खुशियों का एक पल भी कभी महसूस कर नहीं पाएंगे ये स्थिती सुनने में जितनी भी लाना पती है असलियत में उस से कई गुना ज्यादा भयानक है क्योंकि इसमें होता ये है कि जातक को कभी भी असल स्थिती का एहसास नहीं हो पाता है और उस स्थिती से बाहर निकलने की जातक कभी भी कोशिश नहीं कर पाता है और एक जाल में हमेशा के लिए फस कर रह जाता है कई लोगों को हमने अपने जीवन काल में देखा है कि वह हमेशा यह कहते रहते हैं कि जीवन में केवल और केवल कश्ट ही है जीवन तो नर्क के समान है खुशियों का एक पल भी कभी देखा नहीं है लेकिन जातकों से अच्छी तरह से बैठ कर चर्चा की जाए तो असल में उनके जीवन में इन सब चीजों की शुरुआत किसी ने किसी पड़ाव पर हुई थी और वह पड़ाव था उनकी तरक्की का, उनके उद्दार का यानि जब उन्होंने काम्यावी का स्वार चखा तब अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि उनके जीवन में परिशानियों का आगमन हुआ और फिर यह सिलसिला लगतार चलता चला गया और बरबादी बढ़ती चली गई और आज स्थिति यह है कि वर्षों वर्ष बीद गए ये पूरा जीवन ही बीद गया लेकिन सुख का एक पल भी देखने को नहीं मिला तो इन भयानक स्थितियों की चर्चा हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं आपको हम वह संकेत बताएं दिन से स्पष्ट तौर पर आपको यह अहसास हो जाएगा कि आप किसी के बस में हैं आपका बंधन हो चुका है और आपको हम एक बहुत ही शक्तिशाली उपाय बताएंगे एक क्रिया है जिसे आपको करना होगा और कुछ ही समय में आप उस बंधन को आसानी से तोड़ पाएंगे और जब आप उस बंधन को तोड़ देंगे तो आप कुछ ही दिनों में अपने जीवन में चमतकारी परिणाम महसूस करेंगे आप देखेंगे कि आप जीवन पूर्ण रूप से बदलता चला जा रहा है आपके देखते देखते ही सारी स्थितियां सम हो जाएंगे जीवन में खुशियों का आगमन हो जाएगा और आपका जीवन भी फूलों की बगिया के समान महकने लगेगा अब ऐसे में कुछ ऐसे पुत्र की और अधर्मी लोग होते हैं जिन्हें किसी भी बात पर भरोसा ही नहीं होता है लेकिन इसका परिणाम यह होता है कि जीवन भर कष्ट भोंकते रहते हैं किसी भी बात का भरोसा नहीं करते हैं और अंत में इसी तरह जीवन को समाप्त करके यहां से विदा हो जाते हैं। लेकिन उन सब लोगों के लिए हमारे मन में केवल एक ही बात है जो हम आप से कहना चाहते हैं। और श्री गोस्वामी तुलसी दास जी ने भी इस बात को रमायन में कहा है कि सकल पदारत है। जग माही करमहीन, नर पावत नाही इस संसार में सारी सुख है। सारी सुविधाएं हैं, वैभव और एश्वर्य हैं लेकिन करमहीन नर को यह कभी प्राप्त नहीं हो पाता। अब यहां पर करमहीन से कहने का मतलब है एक तक की बहनों और कुतर की इनसान से है। दोस्तों, जब भी कोई आपको किसी बात के बारे में बताता है, तो एक बार जरूर आपको अपने मन में उस बात के बारे में चर्चा कर लेनी चाहिए। एक बार अपने मन में विचार अवश्य लाना चाहिए, क्योंकि जब कोई गहरे शोध और अध्यरन के बाद कोई विचार प्रस्तुत करता है, तो जरूर कहीं न कहीं उस विचार में किसी न किसी प्रकार की सच्चाई तो अवश्य होती है, तो आपको भी उस बारे में सोच देने में कोई बुराई नहीं है दोस्तों तो हम आपसे बस यहीं चाहेंगे कि बिना किसी को तर्क के ईश्वर का ध्यान करते हुए सच्चे मन से आप इस वीडियो को पूरा देखें और आप हमारे द्वारा बताई गई बातों को अपने जीवन में उतारने की कोशिश करें स समझने की कोशिश करें यदि संकेत आपको समझ में आए दिखाई दे तो आप हमारे द्वारा बताई गए उपाय को प्रिया को भी आज माले दोस्तों प्रिया करने में आपका एक भी रुपया खर्चा नहीं होगा बस आपकी मेहनत लगेगी और यदि आपका बंधन किया किसी भी प्रकार का तो वह कट जाएगा आपका जीवन बदल जाएगा आप कश्टों से मुक्त हो जाएंगे हम इस बात का वादा करते हैं तो बस आपको वीडियो पूरा देखना है और हर एक बात को ध्यान से सुनना और समझना है और अपने जीवन में उतारना है या दोस जैमान नव दुरगा अवश्य लिखें माता की प्रेम और आशीरवाद की और कृपा की किस जीव जन्तु को आवश्यक्ता नहीं है हमें भी है आपको भी है तो बस सच्चे मन और भाव से बिलकुल एक बच्चे की तरह है जो रोते हुए हुए अपनी मां से उसकी कृपा और हरियोम की भीख मांगता है ऐसे ही बस आपको भी जैमा भद्रकाली रक्षा करो लिख दे निश्चित तोर पर माता आपके उपर कृपा करेंगे अपना आशीरवाद आपको देंगे आपका जीवन सुन्दर हो जाएगा दोस्तों इसी के साथ साथ दोस्तों यदि आप पर पहली बार आए हैं तो सबस्क्राइब करके घंटी के निशान को अवश्य दबा दें इस से आप हमारे चैनल परिवार के सदस्य बन जाएंगे और हमारा मनूबल बढ़ेगा हमें बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों दोस्तों जो बातें हम अब आपको बताने जा र प्राशी है जिस से लोग अक्सर जलते हैं हमेशा जल दी हां दोस्तों ऐसा हमेशा देखा गया है कि चाहे जातक अमीर हो या गणिद दॉस्धिति में हो चाहे कम जानी या अधिक जानी हो फिर भी लोग उसी चलती है अब इसका कारण यह होता है कि आप लोग बहुत ही आत तुला व्यवहार करते हैं और अपने सम्मान ही लोगों के साथ उठते बैठते हैं इसकी वज़े यह है कि आपको हमेशा ऐसा लगता है कि आप आज भले ही परिशानियों से जूझ रहे हैं आज भले ही आप समाज में निचले स्तर पर काम कर रहे हैं लेकिन बहुत ही जल्दी आपकी मेहनत रंग लाएगी और आप समाज में एक उंचा कद रुपया पैसा मान सम्मान से कमा लेंगे इसी सब का लिहाज करते हुए आपको अपने सम्मान का अपनी इज़त का बहुत खयाल रहता है और आप लोगों से फिजूल की बातें नहीं करते हैं ग्रुप में नह आते हैं हरी के सामने मदद के लिए भीख नहीं मानते हैं पस इनी सब बातों से यानि कि आपकी चाल ढाल तौर तरीके बात करने का लहजा कुछ इस प्रकार का होता है कि लोग अकसर आप से जलते हैं और कुछ लोग तो आपको घमंडी भी कह देते हैं हर एक स्थिती में हो में लोटने लगते हैं और फिर लोग तरह तरह की क्रियाएं करने लगे हैं जैसा जिसको बन पड़ता है वैसा प्रयास करता है आपको पीछे खीचने का नीचे गिराने का कई बार लोग काम्याबी हो जाते हैं इसका कारण भी आप स्वयम ही हैं क्योंकि जहां आप अपने आत्म सम्मान को बहुत महत्व देते हैं आप स्वभाव से बहुत भोले भाले हैं आप लोगों की चिकनी चुपडी बातों में तुरंत आ जाते हैं लोग जहां प्रेम से दो बातें बोलेंगे आप तुरंत उनके लिए अपने दिल के दरवाजे खोल देते हैं अपने दिल के राज बता देते हैं हर एक सुख दुख में उन्हें शामिल कर लेते हैं, बाद में होता है, ये है कि लोग इसका फायदा उठा लेते हैं और आपकी कमजोरी पर हमला करते हैं, जी हाँ दोस्तों, हम जो भी बातें आपको बता रहे हैं, उन्हें आप अपने जीवन में मिला कर देखिए, एक बार आपके चरित्र पर पूरी तरह से फिट बैठती है, दोस्तों की हमने आपकी राशी के उपर गहराई से अध्ययन किया है, अब आपके जीवन की तीन कड़वी सच्चाईया हैं, जिन्हें भी हम आपको बता दें, इससे आपको यकीन होगा कि आपके बारे में जो हम आपको बताने जा रहे हैं, हर एक बातें सच है, सत्य हैं और आप उन पर कार्य करना चाहिए, पहला कि आपको हमेशा अपनों से धोखा प्राप्त होगा, दोस्तों आप जिस पर भी भरोसा करेंगे तुरंत धोखा मिलेगा, आज नहीं तो कल लोग आपको, आपके साथ जालसाजी करेंगे, धोखे बाजी करेंगे, ये आपके जीवन की पहली कड़वी सच्चाई है, दूसरी आपको काम्याबी, बहुत महनत के बाद, गहरे संघर्ष के बाद, घर के बाद ही प्राप्त होगी, आसानी से सफलता आपको किसी भी कीमत पर प्राप्त नहीं होगी और तीसरी कड़वी सच्चाई है दोस्तों ये है कि आप बाहर से दुनिया को सख्त होने का दिखावा करते हैं आप ऐसा दिखाते हैं कि आप बहुत कठोर हैं मजबूत हैं आप किसी की परवाह नहीं है आप किसी के बारे में नहीं सोचते हैं लेकिन अंदर से आप इसके ठीक उलट हैं आपको अंदर से डर भी महसूस होता है अब इसको लेकर अपने काम धंधे को लेकर अपने जीवन को लेकर अंदर ही अंदर आपको डर भी महसूस होता है और आप हर एक को हद से ज्यादा प्रेम करते हैं जो आप से जुड़े हुए हैं लेकिन आप दिखाना नहीं चाहते हैं क्योंकि आपको इसके लिए भी डर है कि जहां आपने प्रेम दिखाया वही आपको धोखा भी प्राप्त होगा यानि कि आपका दिल अंदर से इतना कोमल और मुलायम है लेकिन खोलनिस अभाव ठीक इसके विपरीत कठोर और सख्त है इस बात से लोग अक्सर आपके व्यक्तित्व का उल्टा अंदाजा लगा लेते हैं गलत अंदाजा लगा लेते हैं आप जैसे अंदर से हैं नहीं लोग अक्सर आपको वैसा ही बाहर से समझते अब इस बात का प्रमान यहां से आप देख लीजिए कि आप दान धर्म तो खूब करते हैं लेकिन किसी को जाहिर नहीं होने देते गुप्त रूप से करते हैं इस वजह से लोग आपको जरूर समझ लेते हैं कठोर हृदय का समझ लेते हैं ठीक इसी प्रकार आप इश्वर मे आस्था तो रखते हैं लेकिन आप दिखा भी बाजी नहीं करते हैं नौ टंकी बाजी नहीं करते हैं इस वजह से लोग आपको कम धार्मिक समझते हैं और जिद्धी और कठोर स्वभाव का भी समझ लेते हैं दोस्त तो यह तो बात है कि आपके अपने जीवन के बारे में आपके अपने व्यक्तित्व के बारे में यहां से आपको इस बात का अंदाजा लग जायेगा कि अब हम आपको बता नहीं जा रही हैं। वह बातें सच है कि नहीं है तो अब ध्यान से सुनिए। आपके उपर किसी प्रकार की तांत्रिक क्रिया की गई है। आपकी बुद्धी का, आपके व्यापार का, आपकी धन, लक्षमी का बंधन किया गया है। इन सब के क्या संकेत होते हैं या दोस्तों ध्यान से सुनिए। आपके मन में एक बेचैनी का एहसास रहेगा। आपको कहीं भी आराम नहीं मिलेगा। दोस्त हो, चाहे घर हो, चाहे बात का भय लगा रहेगा कुछ अन्होनी की आशंका लगी रहेगी रात को आपको नींद भी नहीं आएगी और यदि नींद आएगी भी तो बहुत जल्दी तूट जाएगी और नींद तूटने का समय अकसर ग्यारहा से एक फ़ान के बीच का होगा जिन दोस्तों इसे पितर के द्वारा दिया गया संकेत समझ सकते हैं तो आप मिलाए अपने जीवन में कि आपके साथ ऐसा होता है कि नहीं दूसरा संकेत कि आपका आपके अपने कामकाज से रूचिक कम होने लगेगी जहां दोस्तों चाहे आप व्यापार करते हैं चाहे आप नौकरी करते हैं आपक तो अपने खुद के काम से ही अरुची हो जाएगी। उसे आपकी रुची समाप्त हो जाएगी। अब इसका परिणाम यह होगा कि जो छोटी-छोटी समस्याएं आपके व्यापार में आ रही है, काम धंधे में आ रही है। नौकरी के स्थल पर आ रही है। उन सब समस्याएं के समाधान जहां आपको पहले आसानी से मिल जाया करती थी। अब उन समस्याएं के समाधान ढूंडने में आपकी हालत खराब हो जाएगी। कभी कभी तो आपका मन यह करेगा कि इस नौकरी को ही छोड़ देते हैं या इस व्यापार को ही बंद कर देते हैं या एक बहुत पुखता पर आपके व्यापार का और आपकी बुद्धी का बंधन कर दिया गया है कि शासन के दोस्तों आपका मन चिर्चिरा हो जाएगा तो तब जब आप घर के अंदर प्रवेश करेंगे घर का माहौल घर की उर्जा अचानक से बदल जाएगी माहौल नकारात्मक हो जाएगा लोग एक दूसरे से जगडने लगेंगे प्रेम पूर्ण माहौल नहीं रहेगा आपस में बैठकर लोग चर्चा नहीं करेंगे लेकिन इन सबसे कहीं बड़ी बात है कि आपकी स्वयम की आपके घर के बड़े बुजर्गों से रिलीज हो जाएगा विवाद हो जाएगा और उनके साथ आपके संबंध मधुर रह नहीं सकते किसी भी हालत में अब सुनिए पुखता संकेत यानि कि ये अस्पष्ट संकेत हैं और बड़े संकेत हैं सबसे पहला संगीत कि आपकी स्थिती असमंजस की स्थिती होगी यानि कि छोटे-छोटे फैसले लेने में भी आप कंफ्यूज रहेंगे आपको सही फैसला लेने में बहुत समस्याएं होंगे आप ले ही नहीं सही फैसला दूसरा संदेश कि आपका सिर्भारी रहने लगेगा दोस्तों आपको अक्सर सिर्दर्ध होगा और सिर पर ऐसा लगेगा जैसे कि कोई भजन सा रखा है तीसरा आपकी याददाश्त कमजोर हो जाएगी छोटी छोटी बातें भी आप अक्सर भूल जाएंगे अब एक और बड़ा संकेत है इसे भी ध्यान से समझेए कि वंदन किया गया है आपकी बुद्धिका तो होगा ये पहले आप जिससे प्रेम करते थे अब आपको उससे चिड़ होने लगेगी गुस्सा आने लगेगा और धीरे धीरे यह गुस्सा और फिर नफरत में बदल नहीं लगेगा और जहां पहले आप जिन लोगों की संगत पसंद नहीं किया करते थे उन लोगों की संगत अब आपको अच्छी लगने लगेगी यानि कि अब आप नकारात्मकता की तरफ जा रहे हैं और सकारात्मक लोगों से, सकारात्मक चीजों और बातों से आपको चिड़ होने लगी है, यह बहुत बड़ा संकेत है दोस्तों कुल मिलाकर बात की जाए तो आपकी बुद्धी काम करना बंद कर देगी आप हमेशा सुध बुद्ध खो ऐसी स्थिती में रहेंगे किंकरतव विविमूर हम की स्थिती में रहेंगे आपको ना तो कुछ सोचेगा और ना ही कुछ समझ में आएगा अच्छा बुरा लगेगा, बुरा अच्छा लगेगा स्वभाव में अचानक परिवर्तन आएंगे, तभी आप खुश हो जाएंगे अचानक से और कभी आप अचानक से दुखी हो जाएंगे कभी आप क्रोध करने लगेंगे, कभी आप प्रेम करने लगेंगे आपको समझना लोगों को बहुत मुश्किल हो जाएगा इसलिए लोग आपसे कटने लगेंगे आपसे दूर होने लगे तो यह सब समस्याएं जो है यह शुरुआत में बहुत हलकी दिखाई देती है छोटी छोटी लगती है लोगों को पता ही नहीं चलता कि यह कोई बड़ी समस्या है जिसकी शुरुआत है लोग इसे काम का तनाव दबाव कहकर टाल देते हैं कभी कभी सेहत खराब जैसे शब्द सुनने को मिलते हैं लेकिन जब यह समस्याएं हद से ज्यादा बढ़ने लगती हैं तो फिर इन पर नियंतरन कर पाना भी मुश्किल हो जाता है और फिर इनके विनाशकारी प्रभाव से बचपाना भी लगभग असंभव होता है क्योंकि दोस्तों यह काली तेरी आँखें होती हैं जिन्हें काली तांतरिक ने कहा जाता है और इनकी काठ बहुत मुश्किल होती है शुरुआत में तो आप इनकी काठ कर सकते हैं लेकिन जब हद से ज्यादा बढ़ जाए यह समस्या नकारात्मक्ता आपको हद से ज्यादा घर ले तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है तो वह इन संकेतों को मिलाईए आपके जीवन में यदि इन में से कुछ संकेत भी दिखाई देते हैं तो आप हम जो आपको बताने जा रहे हैं उस क्रिया को अपने जीवन में आजमा ले जो भी समस्याएं आपके जीवन में दिख रहे हैं उन सब को अपनी आँखों के सामने गायब होते हुए देखेंगे। आपके किसी भी प्रकार के बंधन की यह बहुत बड़ी बात है। ध्यान से सुनिए कि बंधन कोई ऐसा नहीं कि केवल आपका ही किया गया है। आपके घर का बंधन हो सकता है। आपका बुद्धी का बंध आपकी लक्षमी का वंदन, आपके व्यापार, काम धंधे नौकरी, हर एक तीज का बंधन किया जा सकता है और बंधन करने के लिए कोई बड़ा प्रयोग नहीं करना है। की शक्ति रखते हैं तो इन्हें आप बिल्कुल भी हलके में ना ले अब बात करते हैं इन बंधनों को काटने की क्रिया के बारे में इन बंधनों को मुक्त करने की कौन सी विशेश क्रिया है हम किसी भी तांत्रिक क्रिया को काटने के लिए किसी अन्य तांत्रिक क्रिया का प् वह, पूर्ण साथियों को उपाय होंगे, लेकिन इनसे आपकी तांत्रिक क्रिया, अवश्य जाएगी समय अवश्य लगेगा, हो सकता है 25-10 दिन लगे, लेकिन आपको राहत अवश्य प्राप्त होगी, फिर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की नकारात्मकता भी नहीं रह तो यहां पर वैसा ही कुछ मामला है, यहां पर आप ध्यान से समझ गए, कि हम जिस तांत्रिक क्रिया को काटने की बात कर रही हैं, उसके बदले में हम कोई अन्य तांत्रिक क्रिया करने के बारे में नहीं बोल रहे हैं, हम यहां पर आपको सात्वी क्रिया के बारे में बता रहे हैं अब एक और खास बात इस जिस इंसान की बुद्धी का बंधन पहले से ही किया जा चुका है और इंसान तो कभी खुद से इसी विकलिया को करेगा ही नहीं किसी भी धार्मिक कार्य में उसकी रुचि नहीं रहेगी किसी भी प्रकार की पूजा पाठ क्रिया कलाप में वह किसी भी प्रकार से भागीदारी नहीं लेगा तो अब यह क्रिया किसी अन्य व्यक्ति को करनी होगी चाहे वही उसका कोई प्रेमी हो कोई उसका शुब चिंतक हो परिवार जन हो कोई भी हो रिष्टेदार हो वह इस क्रिया को करेगा तो तो सबसे पहली चिडिया ये है कि एक नीबू आपको लेना है और शनिवार के दिन यह क्रिया आपको करनी है। अब उस नीबू आपको रात्रिको, ग्यारखीर और बारहिर बजे के आसपास एक कार्य करना है। क्या कार्य करना है उस नीम्बू में आपको साथ लोंगे लगानी है या दोस्तों लॉंग साबुत होनी चाहिए, फूल वाली होनी चाहिए, बिना फूल वाली लॉंग नहीं है, इस क्रिया से किसी भी प्रकार का बंधन हो, वह तुरंत कमजोर पढ़ जाएगा, कटेगा नही साथ लोगों के लगानी है और रात्री को ग्यारालार से बारालार के बीच, उस इनसान के सिर के उपर से उल्टा उतारना है, या फिर ना है, उल्टा फिरेंगे, साथ बार फिरेंगे, साथ बार इसे उल्टा फिरने के बाद, इस नीम्बू को आपको किसी भी तिराहे पर म जाना है और अपने हाथ पैर मुह धोकर चुप चाप आकर सो जाना है अब जिस व्यक्ति का बंधन हुआ है वही व्यक्ति आराम कर रहा होगा सो रहा होगा उसे कुछ पता भी नहीं चलेगा लेकिन अगले ही दिन से उसके स्वभाव में आप परिवर्तन महसूस करेंगे क्यो दोस्त लोग मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी बिना मेहनत के किसी भी प्रकार के परिणाम प्राप्त नहीं होंगे तो अब क्या है कृप्या इसे ध्यान से सुनिए आपको हनुमान जी की शरण में जाना होगा आपको रात्रि के समय एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है अ 9 है जहान बजे की आज 9 हालिर बजे के आसपास आप अपने घर में ही करेंगे यह क्रिया ध्यान से सुनना आप तो अब रात्रि को 9 हालिर बजे के आसपास आपको एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है या दोस्तों और हनुमान 40 का पाठ करना है अब हनुमान 40 का पाठ आप करेंगे साथ बार और साथ बार हनुमान चालीसा का पाठ करते समय आप एक छोटे से तांबे के कलश में या फिर एक छोटे से तांबे के पात्र में थोड़ा सा जल रखेंगे तो थोड़ा सा जल और हर बार जब आपका पाठ समाप्त होगा तो आप उस जल में थोड़ा सा भ प्रकार की नकारात्मक तांत्रिक क्रिया की काठ केवल और केवल माताकाली के पास है या फिर हनुमान जी के पास है सबसे जल्दी राहत केवल इन्हीं की पूजापाट से मिलती है बाकी सबसे भी मिलती है लेकिन उनसे काफी देर में तो ध्यान से सुनिए आपको करना क्या है अब आपको संभाल कर रखना है और जिस व्यक्ति की बुद्धी का बंधन हो चुका है जो व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति के काबू में है नियंतरण में है आपको यह जल्ब उसे किसी भी बहाने से पिला देना है किसी भी बहाने से यह जल्ब उसे सुभह दूसरे दिन पिला देना है ग्यारा दिनों तक यह क्रिया लगातार चलेगी दोस्तों और किसी भी मंगलवार के दिन से यह क्रिया शुरू हो जाएगी ग्यारा दिनों तक लगातार यह क्रिया चलेगी और आप देखेंगे कि दिन प्रति दिन उस इंसान का स्वभाव साधारण उतर जाएगा कोई व्यक्ति सकारात्मक हो जाएगा और फिर उस व्यक्ति को आप प्रेरित करें उस व्यक्ति को आप मंदिर ले जाने की कोशिश करें हनुमान जी की पूजा पाठ करवाने की कोशिश करें धीरे धीरे भाई इंसान पहले तो नहीं मानेगा लेकिन बाद में धीरे-धीरे वही इंसान अंदर भी जाएगा हनुमान जी की पूजा पाट भी करेगा चालीसा भी करेगा और धीरे-धीरे सारे बंधनों से मुक्त हो जाएगा अब जैसा कि वीडियो समाप्ति की ओर हम बढ़ रहे हैं तो हम आपको बता दें कि वह कौन सी महिला है जिसने आपके उपर यह तांत्रिक क्रिया की है अनंत्रिया की पहचान, उसकी कार्ड, उसकी क्रिया सब कुछ हमने आपको बता दिया है इस वीडियो में भरपूर ज्यान दे दिया है आप इसे उपयोग करें, बदलाव, स्वयम महसूस करेंगे दोस्तों उस औरत की राशिवरिष्चिक है और उसके नाम का पहला अक्षर जा है आप बस इसे ध्यान से समझिए और पहचानने की कोशिश करिए हो सकता है कि यह महिला आपके घर के आसपास ही कहीं है आपके परिवार में आपके जीवन में किसी न किसी प्रकार से इस महिला का हस्तक शेप अवश्य है इसी के साथ साथ आज की इस वीडियो को विराम देते हैं कमेंट में पूरे भक्तिभाव के साथ जय मान नवदुरगा अवश्य लिखें जय बजरंग बली अवश्य लिखें हैं माता और पवन पुत्र हनुमान आपके जीवन में पूर्ण रूप से कृपा करेंगे आशीरवाद देंगे आपका जीवन बदल जाएगा मिलते हैं अगले ज्यानवर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद